कि स्मिती जी आईए और हम लोगे साथ अगर आप चीक चीक के उस बच्चे की पुकार और दर्थ को समझ रही थी तो आईए ना आज आज गया सिलिंडर 10.054 रुपए हो गया है आज आज आप हमारे साथ चीक चीक कर गरीबों की बात करिए अपने घर की रंजिश मत निकालि है प्लीज आप मंतरी स्मिती रानी जी ने कहा कि जब भूखा बच्चा चीक चीक कर भूख से ब्याकुल हो रहा होता है तो सरकार क्यों नहीं सुनती है जब कि सान आप मत्या कर रहा होता है तो आपके कान में आप रूई डाल के सोचाते हो I wish कि स्मिती जी आईए और हम लो जिक जिक कर गरीबों की बात करिये मुझे मुझे प्रेमचन जी की एक रचना याद आ गई गो दान गो का दान एक बहुत आरी अगरी फैमिली थी जो पूरे जिन्दगी वर सपना देती रही कि अपने बच्चों को दूद और दहीं खिला पाए एक गाएं को पाल के लेकिन उसका पती बिमार पढ़ता है और शया पर होता है पांच मिनट बाद उसकी डेथ होने वाली होती है और पंडी जी आते हैं और कहते हैं कि गो दान कर दीजिए तो आपका पती स्वक सिधार जाएगा उसकी पत्मी घर से गई एक रुपय का सिक्का लेकर आई और पंडी जी को दिया और कहा पंडी जी मेरे घर में यही एक रुपया बचा है पूरी जिन्दगी मेरा पती दूद और दहीं के सपने लेकर गो पालने के सपने देख रहा था और आज आप कह रहे हैं कि स्वक अधाने के लिए गौ का दान कर दीजिए मैं यह इसलिए बोल रही हूं कि आज गरीब के पेट में लात मारी जा रही है और मोधी साब हमारे कह रहे हैं थाली बजाओ थाली बजाओ थाली बजाओ आप सारा ठीकरा आप सारा ठीकरा यूक्रेन की लड़ाई पे ठोक रहे है आप COVID को दे रहे हैं लेकिन आपने आपकी नीती ने जो नोट बंदी से 2016 से जो गलतियां पर गलतियां पर गलतियां की जितने अर्थ शास्त्री थे उन सब ने कहा था जब हमारे देश की आर्थिक इस्तिती बिलकुल इस्टेबल थी उस वक्त नोट बंदी नहीं कीजिए नह का नाम नहीं लोगी उन्होंने भी कहा था कि नहीं करनी चाहिए नोट बंदी उस दिन ते आग तक हम अपने देश की आर्थिक इस्तिती को सभालने पा रहे हैं मैं 2013 का प्रदान मंत्री जी का भाशन याद कर रही थी जिन पर उन्होंने कहा था कि मनमोहन सिंग जी आए और महंगाई के बारे में बताए कि कब कम होगी उन्होंने कहा मरो तो मरो आपका नसीब यह प्रदान मंत्री मोदी जी के शब्द थे मनमोहन सिंग जी के लिए उन्होंने कहा था कि आप गरीबों के लिए क्या रहे हैं मरो तो मरो आपका नसीब मुझे फिर याद आ र तो से बाहर निकलो और धालिया बजाने काम करो ठाली बजाने से आपके बें भोजन मिल जाएगा थे हमारी माननीय मंट्री स्मीति रानी जी ने कहा कि जब भूखा बच्चा चीक चीक कर भूख से व्याकुल हो रहा होता है तो सरकार क्यों नहीं सुनती है जब किसान आप मत्या कर रहा होता है तो आपके कान में आप रूई डाल के सो जाते हो I wish किसमिती जी आईए और हम लोगे साथ अगर आप चीक चीक के उस बच्चे की पुकार और दर्थ को समझ रही थी तो आईए ने आज आज गया सिलिंडर 10,054 रुपए हो गया है आज आप हमारे साथ चीक चीक कर गरीबों की बात करिए अपने घर की रंजिश मत निकालिए प्लीज आप मंत्री इसके बाद मैं सुश्मा जी का मानिय मंत्री किसी के नाम लेकर रहा है सवाज नहीं करना की मारीबों के बारे में सोचने वाली सरकार नहीं है यह विश्वास घाती सरकार है आज मुझे क्याना पढ़ रहा है कि अगर सुश्मा जी होती तो वो निस्चित बोलती कि यह सवेदन हीर सरकार है हमारी ही सरकार है यह विश्वास घाती सरकार है हमारी ही सरकार है मुझे डर लगता है जब मैं प्रदान मंत्री के उस स्पीश को सुनती हूँ जो उन्होंने कहा था कि घर में चुला नहीं जलता है बच्चे भूग से रोरो कर सोते हैं और मा आख में आसू लेकर चुप हो जाती है जब आसू की बात पीम से आपके मुझे सुनते हैं तो हमें डर लग जाता है क्योंकि उन्होंने पहले मिदिल क्लास से माहिलाओं के आसू निकलते है मेरे भी निकलते है सबसीडी छोड़ दो माहिलाओं ने छोड़ दी कहा गरीबों को सबसीडी देंगे हम सब ने सबसीडी छोड़ दी आज हर्श क्या हुआ आज आपने सोला सो रुपए का एक जुन जुना पकड़ा कर साथ करोड लगभग लोगों को आपने चुला और गैस दिया आपको मालूम था कि गरीब आपके जहासे में फसेगा एक चुना और दो चुना आपने उजुल सो रुपए वो सबसीडी जिस रेवडी की बात आज मोदी सहाब कर रहे हैं प्रदान मंत्री सहाब कर रहे हैं क्या वो रेवडी नहीं थी लेकिन वो रेवडी में फरक इतना था गरीबों के लिए नहीं थी गैस अजेंसिस के लिए थी आप सोला सो रुपए गरीबों से ल वो लोग है जो उज्वला के तहट आते हैं एक साल में एक भी गैस रिफिल नहीं करा रहे हैं सारे तीन करोड के लगवग वैसे लोग है जो साल में एक रिफिल करा रहे हैं यह किसको दिया था जुरुजना यह किसकी रेवडी थी रेवडी तो प्रदान मंत्री साभ आपने काल मैं सुन रही थी आपके लोकसभा में बाजपा के एक चांसर बोल रहे थे उस वक्त भी उस वक्त भी आपके टाइम पे 900 रुपए गया सिलिंडर था मानते है 900 रुपए था लेकिन हम अपनी रेवनियां गरीबों में दे रहे थे बिल्कुल 400 रुपए कम में गया सिलिंड दे रहे थे हम गरीबों की मदद कर रहे थे हम NPA की और करोड़पतियों की मदद नहीं कर रहे थे हम उनके साड़े 3-3 लाग करोड़ उपए माफ नहीं कर रहे थे हम गरीबों को दे रहे थे आप सिक खात सुरक्चा खात सुरक्चा की बात कर रहे एक तरफ मोधिस आप कहत तिल था ना चीनी थी ना गुड़ था यह तिल चीनी गुड़ सब को जो लेके गया वो कॉर्पेट थे एक और रेवडी की आप दिलाना चाहते हूं आपको जियो आप एक तरफ कह रहे हैं कि रेवडी नहीं खिलानी चाहिए आपने क्या किया पूरे देश को जियो का कर्पेट के लिए थी गरिबों के लिए नहीं थी दूसरी तरफ मैं आपको जरूर कहना चाहूंगी कि मेरी बात हो रही थी एक चोटी सी फ्यक्ति चलाने वाला व्यक्ति है उन्होंने सुबह बोला कि GST GST निर्मला जी का कल में भाशन सुन रही थी कि उन्होंने बोला कि लगबग एक लाग पैतालिस लाग करोर GST something मेरे आखड़े गलत हो सकते है कि इस पार भी हमने GST से पाया मैं मंत्री साब से पुछना चाहूंगी आप GST तो पा रहे हैं जो लोग काम कर रहे हैं फैक्ट्रिया चिला रहे हैं विदिन मन्त उनको ब्यास बैंक का ब्यास भी देना पड़ता है GST भी गवर्मेंट को देना पड़ता है पंदा दिन के अंदर अगर वो नहीं देंगे तो आप एनटी लगाते हैं लेकिन उनका GST का इंपुड आपको कितने दिन में देना था एक एक साल लगाकर आप उनका इंपुड नहीं देते हैं क्या खरबो आप GST लगा रहा है 5% आप GST लगा रहा है 12-18% दोनों ही GST में आम आदमी मरता है किसी ने बोला कि 5% GST से किसको फर्क पड़ेगा पड़ता है जो व्यक्ति वृद्धा पेंशन 500 रुपए के लिए 8 घंटे लाइनों में खड़ा होता है पूरा महीना चलाता है अगर उसक हूँ कि क्या आप चाहते हैं जिंदगी मार वो गरीब ठेले में मक्षी लगता हुआ खाना ही खाता रहे क्या उसका हक नहीं है कि वह पैकिंग खाने को खाए क्या उसका नहीं है कि राइट राइट रुपए की लशी चार्ज दूद धहीं हम सब बच्चे स्कूल से आते है तो जाके किसी भी MDMC के MDC के उससे चार्ज लेते हैं तो क्या उसमें आप 12-18 परसंट जो लगा रहे हैं वो क्या गरीब अमीर खाता है या किसी करोड़ पती का बच्चा वो टेट्रा वाली लशी पीता है जिसके लिए आप क्या रहे हैं कि 12-18 करनी है मुझे बच्चा बोल प्लीज दो मिनाइट एकस्ता दिया मैंने आपको आपने आप पॉल्टिकल सवाल उच्चे में बचे तो मैं क्या करूँ सर कंक्रूड करें उसने बोला कि आप बताते क्यों नहीं है इसकूटी से जाए तो तेल महंगा एक टैट्रा का 10 रुपे का जूस पिए तो वो महंगा इसकूल में जाए तो पैंसिल रवर इरेजर कटर महंगा तो आदमी जाए तो कहां जाए एक तरफ आप लोट कोविड म हैं 23 करोड को गरीबी निखा में लेकिया गए 98 परसंट लोग कि सारी आमदनी घड़ गई मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करती हूं बार बार लोग कह रहे थे कि रूपया गिर रहा है देश की अबरू जारी अबरू जारी है मनमोहन सिंग जिन आपने पूछा था और मनमोहन अगर आप चाहते हैं गरीब हर बंचीत इंसान के आवाज आप तक पहुंचे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबार ना बोलें देखते हैं बहुजनल के न्यूज़